कांगर जिला की बीड बिलिंग घाटी में एकुरेसी पैरा ग्लाइडिंग प्री वर्ल्ल कप शुरू हो चुकी है इस प्री वर्ल्ल कप का शुभारम एच्पी टीडिसी के अध्यक्ष आरेस बाली ने किया इस मौके पर उनके साथ सीपीएस एवं बैजनात के विधाय की शुरू इलाल भी मौजुद रहे आपको बता दें कि बीड बिलिंग पहुँशने से पहले आरेस बाली का बैजनात में जोरदार और भवे स्वागत किया गया इस प्रतियोगिता में 10 देशों से 103 प्रतिभागी भाग ले रहे हैं जिन में 13 महिला प्रतिभागी भी शामिल है इस एकुरेसी प्री वर्ल्ड कप में आर्मी के जवानों ने भी भाग लिया है ये प्रतियोगिता चार दिन तक चलेगी समापन समारों की अधिश्टा 9 अप्रेल को मुख्यमंत्री सुक्विंदर सिंग सुक्खो करेंगे आरेस बाली ने कहा कि बीड बिलिंग में अंतराश्टी स्तर की प्रतियोगिता का आयोजन इलाके प्रदेश और देश के लिए गौरफ की बात है उन्होंने कहा कि बिलिंग घाड़ी पैराग्लाइडिंग के लिए अपनी विशेश्टाओं की चलते दुनिया भर में सरोश्ट्रेश जगों में आखी जाती है उन्होंने बिलिंग पैराग्लाइडिंग एस्सेशन को भव्वे अंतराश्टी प्रतियोगिता की बधाई दी और सफलता पूरवक आयोजन के लिए सामोहिक प्रयासों की सरहना की उन्होंने एस्सोसियेशन को बिलिंग में पेरागलाइडिंग के वर्ल्लकप के आयोजन के लिए भी सभी मापदंड पूरे करने के प्रयास करने का सुझाब दिया इसमें भाग ले तो आप लोगों का धन्यवाद वो उर्जा देने के लिए नंबर अफ टोटल पाइलेट जो है इस एकुरेसी पैरागलाइडिंग प्री वर्ल्लकप दोहजार तेईस में दोहजार तेईस में वो 142 हैं टोटल कंट्रीज जो इसमें जो रिजिस्ट्रेशन वो 10 कंट्रीज हैं जो अलग अलग कंट्रीज इसके अंदर भाग ले रही हैं वो इंडिया, USA, निपाल, स्पेन, निदरलेंड ये आज की तरीक में भाग ले रही हैं जो यहां पहुंच पाई अभी तक जो फीमेल, 103 लोग पाईलेट हैं जो फ्लाइ कर रहे हैं बहुत बड़ा अंकड़ा है एक सो तीन ऐसे पाईलेट जो कि दुनिया भर में पैरगलाइडर उड़ा चुके हैं ये बहुत बड़ा अंकड़ा है कि दुनिया भर से आके 103 लोग यहां पे पैरगलाइडिंग उड पुपर रेंगे बीड बिलिंग आगे वो कितना अज Tillow आ, 8 पूंच ए जो इंडियन Sounds, 24 है, उसमें आर्मी, इंडियन आर्मी कि के जव्मान जो है से जो तालू रखते हैं वह तो दस है नेवी से जो तालूग रखते हैं वो एक है एर फोर्स से जो तालूग रखते हैं वो एक है और पैरा मिल्टरी से जो तालूग रखते हैं वो पांच है ये बहुत बड़ी चीज है मैं आप सब को शुमकामनाएं देता हूँ और आज क्योंकि मैं टूरिजम से मेरा सालों का मैरा विभाग में महें को दाइत्व दिया है तो टुरिजम की तरह से ड्ीटडियो साफ आए है मैं चाहुँगा कि और इसके अंदर तुरिजम के शेत्र में हम क्या करपाएं उसकी पॉसिबिलिलटी भी देखें और तुरिजम हमेशा इस event के साथ थड़ा हुआ है इस बार भी tourism main sponsor भी है इस event का और हमेशा मैं चाहूँगा कि ऐसे events को tourism और आगे लेके जाए और हमेशा की तरह इसको आगे sponsor करें मैं और चाहूँगा कि यहां पे कुछ जगा का भी SDM साभ आप पता करें ताकि यहां कुछ बनाया जा सके अगर forest के पास भी जगा है तो अगर वो N.O.C. दें तो इसके उपर काम करें